In education implies that, यानी शिक्षा में समावेशन का तात्पर्य है, बताइएगा एक बार। पहला ऑप्शन है स्टूडेंट्स आर गिवन, आप पहले पोल में जवाब दे दीजिए फिर ही हम बढ़ेंगे आगे। ऐप पे लेती हूँ यार क्लास, पुरुषोत्तम जी करियर विल पे लेती हूँ सिर्फ और सिर्फ, और कहीं नहीं, या तो Let's learn या करियर विल, दो ही जगह क्लासेस होती हैं। सीटेट वाले बैच में थर्सडे फ्राइडे होती है क्लास, अगर सीटेट बैच में हैं आप तो कल और परसों होगी, क्योंकि सीटेट का सिलेबस कंपैरेटिवली कम होता है बाकियों से, बाकी बैचेस से, और अभी एग्जाम है भी नहीं, तो कल मिलेंगे सीटेट के बैच में सेवन थर्टी। डी प्लस बी के लिए तो आज हुई थी क्लास छह बजे। देखो एक बार, inclusion in education implies that, यानी समावेशन जो है शिक्षा में वो क्या इंप्लाई करता है या समावेशन से तात्पर्य क्या है। समावेशन का सिंपल मतलब है सबको इंक्लूड कर लो, इंक्लूजन वर्ड से मतलब है इंक्लूड करना सबको, सभी को एजुकेशन, हर प्रकार के बच्चे को। आप लोग कह रहे हैं 83% लोग कि C option is the right answer. चलिए पढ़ते हैं। पहला ऑप्शन है students are given admission selectively on the basis of their ability, यानी बच्चों को उनकी क्षमताओं के आधार पर चुनिंदा रूप से ही प्रवेश दिया जाना चाहिए। जी नहीं, चुनिंदा नहीं, हर बच्चे को एडमिशन मिलना चाहिए। आप अपनी मर्जी से नहीं रोक सकते कि बच्चे के नंबर कमाए हैं, ये तो बच्चा ऐसा है, इसको देखने में समस्या है तो हम एडमिशन नहीं देंगे, ऐसा नहीं होता इंक्लूसिव एजुकेशन में। Students make adjustments as per the demands of school, यानी बच्चे जो हैं वो एडजस्टमेंट कर लेते हैं स्कूल की डिमांड के अनुसार। जी नहीं, स्कूल को बच्चे की डिमांड के अनुसार एडजस्टमेंट करना है, क्योंकि स्कूल बच्चे के लिए है, बच्चा स्कूल के लिए नहीं है। ठीक, मतलब सिस्टम जो है वो बच्चे के लिए बनाया गया है, तो सिस्टम में परिवर्तन बच्चे के अनुसार होना चाहिए। चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन की बात करते हैं हम। फिर आती है सी ऑप्शन आता है आपका, all students study in same school irrespective of their differences. ये बात बिल्कुल सही है कि हर बच्चा पढ़ पाए, बजाय कि उनके अंदर कितनी भी विभिन्नताएं हैं, व्यक्तिगत विभिन्नताओं के बावजूद भी अंडर द सेम रूफ एक ही स्कूल में हर तरह का बच्चा पढ़ पाए, बस टीचर अपने मेथड में और अपनी प्रणाली में चेंजेस आए, सिस्टम में चेंजेस आए। ठीक, students with disabilities study separately in special schools. जी नहीं, स्पेशल स्कूल नहीं, इंक्लूसिव स्कूल होना चाहिए। स्पेशल स्कूल क्या होता है? ब्लाइंड स्कूल है, जिनको देखने में समस्या है वो सब उस स्कूल में जाएंगे, जिनको सुनने में समस्या है वो उस स्कूल में जाएंगे। ऐसा यहाँ नहीं होगा, यहाँ पे सारे बच्चे एक साथ सीखेंगे। ठीक है, तो C option is the right answer. आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 17 पर। Which of the following disability cause challenges in reading and comprehending the written material? यानी कौन सी एक डिसेबिलिटी है, कौन सी एक अक्षमता है जो चैलेंज क्रिएट करती है पढ़ने में और कॉम्प्रिहेंडिंग यानी समझने में, पढ़ने में और समझने में कौन सी एक डिसेबिलिटी प्रॉब्लम क्रिएट करती है। जहां बात पढ़ने और समझने की आ गई, that means simple simple answer क्या होगा, डिसलेक्सिया। कैलकुलेशन की या मैथ्स की बात होती तो डिसकैलकुलिया हो जाता। ठीक है, हियरिंग इंपेयरमेंट यहाँ पे सुनने की तो कोई बात ही नहीं हो रही, पढ़ने की और समझने की बात हो रही है। लोकोमोटर डिसेबिलिटी होती है, चलने फिरने में जॉइंट्स में दिक्कत, तो डिसलेक्सिया यहाँ पे पठन वैफल्य यानी पढ़ने में विफलता को पठन वैफल्य कह रहे हैं, वैकल्य कह रहे हैं, जो कि डिसलेक्सिया है। तारे जमीन पर वाले ईशान अवस्थी को याद कीजिए, है ना। अब जो बच्चा पढ़ेगा गलत वो लिखेगा भी गलत, तो कई बार डिसलेक्सिया वालों को डिसग्राफिया जैसी समस्या भी सामने आती है। QUESTION नंबर 18 देखिएगा एक बार। Which of the following will hinder inclusion of learners from disadvantaged and deprived groups? यानी आ, कौन सा एक ऑप्शन है जो हिंडर करेगा यानी रुकावट बनेगा ऐसे बच्चों को इंक्लूड करने में, उनके समावेशन में जो वंचित समूह वर्ग से हैं या फिर जिनको प्रॉपर एडवांटेज नहीं मिला, जो किसी भी वजह से हाशिए पर हैं यानी वंचित समूह वर्ग से हैं, या तो उनको सोशली अलग थलग रखा गया है या फिर एक जगह से दूसरी जगह मूव करते रहते हैं, उतनी अपॉर्चुनिटीज नहीं मिली हैं, रोजगार के अवसर नहीं मिले हैं, कई लोग उनको मतलब समाज या आर्थिक रूप से, सामाजिक और आर्थिक रूप से किसी भी तरह से वंचित हैं। तो ऐसे बच्चों को इंक्लूड करने का कौन सा एक, ऐसे बच्चों को इंक्लूड करने में क्या चीज समस्या बनेगी, हिंडर करेगा, है ना। वंचित समूहों के शिक्षार्थियों को शामिल करने में बाधा क्या उत्पन्न करेगा? फ्लेक्सिबल करिकुलम, भाई जो करिकुलम फ्लेक्सिबल है वो तो हर बच्चे को कर लेगा इंक्लूड, तो ये बाधा थोड़ी बनेगा, ये हिंडर थोड़ी करेगा, ठीक है। डी कॉन्टेक्चुअलाइज्ड कंटेंट, ये बात तो सही है, अगर कॉन्टेक्स्ट में नहीं पढ़ा रहे हो, अगर संदर्भ से नहीं जोड़ रहे हो, बच्चे की लाइफ से नहीं जोड़ रहे हो, तब दिक्कत होगी। तो प्रासंगिक नहीं है सामग्री, अगर बच्चे के, अगर वो जो एग्जाम्पल है आप रिलेट नहीं कर पा रहे हैं तो कहाँ से इंक्लूड होगा बच्चा, उसको समझ में ही नहीं आएगा क्लासरूम में बैठ करके। फिर है बात लर्नर सेंटर्ड पेडागॉजी, ये तो हमेशा अच्छी होती है, लेकिन हमें तो बाधा पूछा है हमसे, तो कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन होता है ऑल एस्पेक्ट्स में, यानी हर एक पक्ष में आप बच्चे का आकलन कर पाओ, ठीक। सारी बातें पॉजिटिव हैं, सिर्फ डी कॉन्टेक्चुअलाइज्ड। मैंने आपको लास्ट टाइम भी कहा था ये प्रासंगिक होता तो ये ऑपोजिट हो जाता, डी का मतलब हो गया कि कॉन्टेक्स्ट में नहीं पढ़ाना, ठीक। तो सही उत्तर है बी ऑप्शन, क्योंकि नेगेटिव पूछा है हमसे, हिंड्रेंस पूछा है, रुकावट पूछा है।